नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है चैनल पे। तो दोस्तों, Indian Navy की तरफ से एक बहुत अच्छी Recruitment निकल के आ रही है जिसमें दो सौ पचहत्तर पोस्ट हैं। इसके साथ साथ जो इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन चाहिए वो टेंथ पास चाहिए। आगे और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इससे रिलेटेड आपको बताने वाला हूँ। इसके पहले स्टार्ट करें दोस्तों वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करो यार। अभी ऐसी बहुत सारी Recruitment, चाहे DEFENCE हो, चाहे पुलिस हो या फिर प्राइवेट सेक्टर हो, हर जगह से मैं आपको नौकरियों के बारे में बताऊंगा ताकि आप कहीं ना कहीं आपको जॉब मिले और आपकी मन चाही जॉब मिले। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को भी लाइक कर दो। अब चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ आ चुके हैं अपने चार्ट पे। तो आप ये देख पा रहे हैं यहाँ पे ये चार्ट पूरा डाउनलोडेड है। अगर आपको ये चार्ट ये चाहिए पूरा चार्ट, तो आप टेलीग्राम को जाके जल्दी से ज्वाइन करो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। लेकिन वहाँ पे जाने से पहले वीडियो को पूरी देख लो ताकि समझ में आ जाए कैसे क्या होने वाला है इस चार्ट में। तो देखो दोस्तों, यहाँ पे मैं चार्ट को जूम करता हूँ थोड़ा। तो यहाँ पे देखो, ये Indian Navy की तरफ से आपको Recruitment आई है, मिनिस्ट्री ऑफ DEFENCE नेवी की तरफ से, विशाखापट्टनम, ठीक है, Naval dockyard Visakhapatnam से आपकी ये जो Recruitment है वो आई है। यहाँ पे जो आपको टोटल वैकेंसी बताई जा रही है दोस्तों, कितनी है आपकी, दो सौ पचहत्तर दो सौ पचहत्तर तो आपकी टोटल पोस्ट है, ठीक है, सब कुछ मिला के। एक सौ पंद्रह आपको जर्नल में है, ई डब्ल्यू एस में इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में आपको उनतीस है, ओ बी सी में सेवेंटी फोर है, एस सी में थर्टी नाइन और एस टी में अट्ठारह, और साथ में एक्स सर्विस मैन के लिए आठ है और पी डब्ल्यू डी डब्ल्यू डी के लिए भी आठ है। तो ये दो सौ पचहत्तर वैकेंसी आपकी यहाँ पे आई है, ठीक है। आगे बात करते हैं दोस्तों कैसे अप्लाई करना है, इसके बारे में थोड़ी देर में बात करते हैं। पहले बात करते हैं इसकी क्वालिफिकेशन क्या है, ठीक है। अगर बात करें क्वालिफिकेशन की तो देखो यहाँ पे क्वालिफिकेशन के लिए आप टेंथ पास होने चाहिए, मिनिमम आपके पचास परसेंट होने चाहिए टेंथ में। इसके साथ साथ अगर आपके पास कोई I T I का जो है सर्टिफिकेट है किसी ट्रेड में तो भी आप वो, वो भी आपके पास होना चाहिए, जिसमें आपके पास sixty five percent aggregate minimum marks होने चाहिए उसमें भी। एज की बात करें दोस्तों तो एज की बात करें तो अभी देखो यहाँ पे आपकी एज जो है एक अप्रैल, ये मैं जर्नल और ओ बी सी की बात कर रहा हूँ, एक अप्रैल दो हज़ार एक से लेके एक अप्रैल दो हज़ार आठ के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। वहीं बात करें एस सी और एस टी की एज क्या होगी तो एक अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे से लेके एक अप्रैल दो हज़ार आठ के बीच में होनी चाहिए।
अब रिलैक्सेशन की बात करें तो रिलैक्सेशन किसको मिल रहा है, तो रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल रहा है जो सन या डॉटर है नवल सिविलियन के, मतलब जो नेवी में सिविल लोग होते हैं जो काम कर रहे हैं वहाँ पे, उसके साथ साथ डिफेंस एम्प्लॉय मतलब आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, इन सब के बच्चों को जो है मिलेगा, दो साल का छूट इनको मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए बेनिफिट और रिजर्वेशन अंडर अवेलेबल है, इनको ये आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा एक फॉर्म जो कि एनेक्सर टू में दिया, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। बाकी दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे कि सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा। सिलेक्शन प्रोसेस बहुत इजी है, ठीक है, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं सिलेक्शन प्रोसेस में। यहाँ पे देखो आपका ये पूरा आपका रिटन एग्ज़ाम होगा, रिज़ल्ट आएगा उसका, उसके बाद आपका एक छोटा सा इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में कुछ नहीं, नॉर्मल आपका जो ट्रेड होगा उससे रिलेटेड पूछेंगे, फिर मेडिकल होके आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो अब रिटर्न में क्या क्या पूछेंगे, तो रिटर्न में ज़्यादा कुछ नहीं है। देखो रिटर्न में तीन सेक्शन आएंगे आपके, ले चलता हूँ उस पर दोस्तों आपको एक मिनट में आपको चार्ट दिखाता हूँ। आप ये चार्ट डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, अपने आप से पढ़ के इस चार्ट को डाउनलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। रिटर्न की बात करें दोस्तों, तीन सेक्शन है इसमें, ठीक है। यहाँ पे तीन सेक्शन दिए गए हैं आपको। सबसे पहला मैथ्स होगा, जनरल साइंस होगा, जनरल नॉलेज, तीन सेक्शन जिसमें आपको पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो बहुत ही ईजी आपका आएगा, ज़्यादा हार्ड और हार्ड फास्ट नहीं आएगा, एकदम आसान सा आएगा। बस आपको क्या करना है, पास करना है पेपर को मेरिट में आने के लिए। उसके बाद आपका इंटरव्यू कराया जाएगा, फिर आपका मेडिकल हो जाएगा, फिर आप सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अभी जो दोस्तों यहाँ पे आपको दिया गया है date of interview, date of interview भी आपको पहले बता दी गई है कब होगा आपका इंटरव्यू। तो यहाँ पे जो अलग अलग ट्रेड हैं, जिस ट्रेड में आप भरेंगे उस ट्रेड वाइज आपका जो है इंटरव्यू होने वाला है, ठीक है। तो ये चार्ट में आप देख लेना। उसके साथ साथ मेडिकल की एग्ज़ाम भी, मेडिकल की डेट भी यहाँ पे दी गई है। अब देखो ये फॉर्म है ऑनलाइन और साथ में ऑफलाइन, दो जगह आपको फिल करना पड़ेगा। तो कैसे फिल करना है वो मैं अभी ले चलता हूँ, आपको बताता हूँ। सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको ये एक वेबसाइट दिख रही है, इसका लिंक मैं आपको दूंगा अभी डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे क्लिक करना है आपको। जब आप उस लिंक पे पहुँच जाओगे तो आपको वहाँ पे दिखेगा रजिस्टर, ऊपर राइट हैंड साइड में आपको रजिस्टर दिखेगा। अगर दोस्तों आ, आप चाहते हैं कि थोड़ी आसानी के लिए मैं आपके लिए वीडियो बना दूं उस पर, तो मैं बना दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है।
बस आप कमेंट करिए please make a video how to register, how to register. Okay, तो यहाँ पे रजिस्टर करना है आपको, जाना है राइट हैंड साइड पे, अपर साइड में वहाँ पे रजिस्टर आएगा, वहाँ पे कैंडिडेट आएगा, वहाँ पे आपको रजिस्टर करना है। एक मिनट में आपको इमेज लगा के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ना, यहाँ पे आपको ऊपर जाना है, ऊपर वहाँ पे आप देख पा रहे हैं कैंडिडेट लिखा हुआ है, तो वहाँ पे आपको रजिस्टर कर देना है। अब ओपन करेंगे वहाँ पे तो आपको बहुत सारी डिटेल्स आपको फिल करनी होंगी। ये देखिए, जैसे यहाँ पे इतनी सारी डिटेल्स आपको दी हैं, ये सारी आपको डिटेल्स आपको फिल करनी पड़ेगी। उसके बाद रजिस्टर कर देंगे। तो एक बार रजिस्टर करने के बाद, सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आपको फिर से इसी वेबसाइट पे आके फिर से लॉगिन करना है, ठीक है। तो लॉगिन कर दोगे आप, अपना सारा जो आपका ईमेल आईडी और पासवर्ड है वो सब डाल दोगे। लॉगिन करने के बाद फिर से आपको थोड़ी और इन्फॉर्मेशन सब कुछ देनी पड़ेगी, अपना सारे डॉक्यूमेंट वगैरह वहाँ पे एंटर करने पड़ेंगे। आप जो डॉक्यूमेंट में आपका एजुकेशन डिटेल्स हैं या फिर आधार कार्ड आपको वैलिडेट कराना पड़ेगा, ठीक है। यही सब करना है दोस्तों। उसके बाद जब आपका पूरा एप्लीकेशन फॉर्म फिल हो जाए तो उसका आपको प्रिंट आउट ले लेना है, क्योंकि अब देखो जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो एप्लीकेशन है ये ऑनलाइन भी है ऑफलाइन भी है। तो प्रिंट आउट लेने के बाद इसका क्या करना है आपको, प्रिंट आउट ले लो। फिर अभी देखो, अब यहाँ पे आ जाते हैं ताकि आपको समझ में आए। प्रिंट आउट लेने के बाद इसका भी प्रिंट आउट लेना, ये पूरा फॉर्म का, ठीक है, इस पूरे फॉर्म का प्रिंट आउट लेना। ये दो फॉर्म आपके हो जाएंगे, एक प्रिंट आउट वाला और ये वाला फॉर्म, इसे हम हॉल टिकट भी बोलते हैं। आपका जो ऑफलाइन में जब भेजोगे ना तो यहाँ पे हॉल टिकट आएगा वापस वहाँ से, तो यही हॉल टिकट लेके आपको जाना है सत्ताईस जनवरी, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं सत्ताईस जनवरी को आपको जाना पड़ेगा वहाँ पे, ठीक है, रिपोर्ट करना पड़ेगा Naval dockyard apprentice school Visakhapatnam, ठीक है। अब देखो, अब कौन कौन से डॉक्यूमेंट भेजने हैं सब कुछ यहाँ पे मेंशन है, कोई दिक्कत आपको होने वाली नहीं है। जल्दी टेलीग्राम ज्वाइन करो, चार्ट में सब कुछ मिल जाएगा। सबसे पहले print out of check off list, part three order, part three order ये लेना है। ये जो मतलब ये जो पूरा ये जो पूरा आप देख पा रहे हो ना, इसका प्रिंट आउट, इस पेज का पूरा print out, check off list इसे बोलते हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आप लगा रहे हो वो, इसका प्रिंट आउट लेना। उसके बाद कौन सा लेना है, जो आपने ऑनलाइन अप्लाई किया था, ठीक है, ऑनलाइन वाला। आपकी एस एस सी मार्कशीट लेनी है, दसवीं की मार्कशीट, I T I का जो आपका जो आपका सर्टिफिकेट है वो, उसकी फ़ोटोकॉपी लगानी है। ये सब फ़ोटोकॉपी लगानी है, कहीं ओरिजिनल लगा दो आप लोग, ठीक है। उसके बाद आप अगर आप S C S T O B C किसी से बिलोंग करते हैं, ई डब्ल्यू एस किसी से भी बिलोंग करते हैं तो उसका जो है सर्टिफिकेट। उसके बाद पी डब्ल्यू डी से कोई बिलोंग करता है तो उसका भी सर्टिफिकेट, ठीक है, सब फ़ोटोकॉपी लगेंगी। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं या फिर उनके सन या डॉटर हैं तो उसका भी लगा सकते हैं। और आपका फिर उसके बाद दोस्तों रेजिडेंस प्रूफ लगेगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हो रेजिडेंस प्रूफ, जिसमें आधार कार्ड शामिल है, राशन कार्ड, तो आधार कार्ड लगाना ज़्यादा आसानी होगी। इसके अलावा दोस्तों self attested copy of Aadhaar card of the candidate registered on web portal, मतलब जब आप वहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई करोगे तो वहाँ पे जो आपने जैसे आधार कार्ड दिया है तो उसका प्रिंट आउट ले लेना। प्रिंट आउट लेने के बाद सेल्फ अटेस्ट कर देना, अपनी साइन कर देना नीचे, बस कुछ नहीं करना। सेल्फ अटेस्ट का मतलब होता है अपनी साइन कर दो नीचे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों एक एनवलप लेना और दस रुपये का स्टैम्प लेना, बस इतना करना है और कुछ नहीं करना। उसके अलावा ये जो अभी आपको दिखाया था हॉल टिकट का, दिखा देता हूँ एक बार फिर से, ये वाला ये वाला पेज हॉल टिकट का आपका प्रिंट आउट लेना है, ठीक है। इसका प्रिंट आउट लेना पूरे का, इसको फिल कर देना अच्छे से जहाँ जहाँ आपका मांगा गया है। तो इन सबको फिल करने के बाद इसकी दो कॉपी लेना हॉल टिकट की, एक वहाँ पे रखी जाएगी और एक आपके पास भेजी जाएगी, ठीक है। तो इसका दो प्रिंट आउट हॉल टिकट का, बस इतना करना है दोस्तों और भेज देना है किस एड्रेस पे इसको, लेकिन अच्छे से चेक कर लेना एक बार और सारे डॉक्यूमेंट्स को अच्छे से सेल्फ अटेस्ट मतलब साइन कर देना अपने नीचे, ताकि कोई परेशानी ना हो। उसके बाद भेजना कहाँ पे है अब इसे, तो देखो भेजना है आपको, एक मिनट में आपको दिखाता हूँ एकदम सही एड्रेस। ये देखो दोस्तों यहाँ पे भेजना है आपको, ये आप देख पा रहे हो यहाँ पे एड्रेस ये दिया हुआ है। क्या एड्रेस दिया हुआ है, the officer in charge for apprentice Naval dockyard apprentice school B M naval base S O P O Visakhapatnam five three zero zero one four Andhra Pradesh, ठीक है। यहाँ पे भेजना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे और एनवलप में कैसे लिखना है वो भी आपको बताऊंगा, बस लिखो जल्दी से, ऊपर कमेंट करो यार जल्दी कि कौन से ट्रेड में आप अप्लाई कर रहे हो, और कमेंट में लिख के बताओ कि सर एनवलप में कैसे भेजना है, एनवलप कैसे साइन वाइन उसमें क्या क्या लिखना है कैसे, साथ में ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, मैं आपको तुरंत बताऊंगा, आपके लिए वीडियो आ जाएगी, बस लिखो जल्दी। और ये आपको करना है पाँच दिसंबर से पहले, मतलब जो आपकी पोस्ट है जो आप भेजोगे चौदह दिसंबर से पहले वहाँ पे पहुँच जानी चाहिए।
सो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो। ये सारी इन्फॉर्मेशन थी और आपको जो बोल रहा हूँ जल्दी कमेंट करके बताओ किस किस को चाहिए ऑनलाइन अप्लाई करने का प्रोसीजर, उसके साथ साथ एनवलप में कैसे भेजना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट भेजने हैं, सब आपको मैं अभी प्रिंट आउट ले आऊँगा, वो करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो ये था इस वीडियो में। तो दोस्तों ये जो आपका Recruitment है ना, ये एक साल के लिए होगा। यहाँ पे आपको पूरी ट्रेनिंग दी जाएगी। उसके बाद यहाँ पे ट्रेनिंग पाने के बाद आपका या तो वहीं पे सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं तो यहाँ पे आपको ट्रेनिंग मिलने के बाद आप और कहीं पर भी अप्लाई करेंगे ना, आसानी से नौकरी मिल जाएगी, कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, क्योंकि आपको नेवी ट्रेन कर रहा है, नेवी से। और ये सारे यहाँ पे ट्रेड दिए हुए हैं, आप जैसे यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है। Electrician, electronic mechanic, fitter, instrument mechanic, आप कहीं पर भी लग सकते हैं क्योंकि नेवी से आपको ट्रेनिंग मिल रही है, ठीक है। एक साल के लिए ट्रेनिंग है, फ़ायदेमंद है दोस्तों। और साथ में आपको यहाँ पे स्टिपेंड मतलब पैसे भी मिलेंगे, एक साल तक पैसे भी मिलेंगे, ऐसा नहीं है कि पैसे नहीं मिलेंगे, पैसे भी मिलने वाले हैं आपको, ठीक है। तो I hope इस वीडियो में इतना था। और भी कुछ जानना है तो ये चार्ट तो है ही, आप देख लो, पूरा पढ़ लो, ठीक है। मिलेंगे अगली नई वीडियो में, और कमेंट करना मत भूलना। जय हिंद, जय भारत।